Hi everyone, welcome back to Shalini classes. First of all good evening to everyone. Radhe Radhe आप सभी को मेरी ओर से। कैसे हैं आप सब? I hope friends बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। अच्छे से रहिए, पढ़ाई अच्छे से करिए, ठीक है। आप लोग का जो रिज़ल्ट है, रिज़ल्ट से संबंधित आप लोग के काफ़ी कमेंट्स रहते हैं, तो वो मार्च में ही आएगा, होली के बाद ही आएगा, उससे पहले नहीं आएगा। आठ की आठ मार्च को होली है तो कोई दिक्कत नहीं, मार्च में ही आएगा, इसलिए बहुत परेशान नहीं होना है। आराम से पढ़िए, एंजॉय करिए, हर चीज़ को समझते हुए देखते हुए चलिए, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। लेकिन एक बात है फ्रेंड्स, आप पढ़ाई में मन लगा लीजिए, ठीक है। मैं भी बस कुछ ही दिन में आराम से आपकी शेड्यूलिंग करने वाली हूँ। जैसे आप पता है, मैं आपको पूरा टेलीग्राम दे दिया, इसीलिए मतलब ये था कि हाँ हो जाए, शेड्यूल वे में चलेंगे। रोज़ शाम को आठ बजे और रोज़ सात बजे दो क्लास हम करेंगे, क्योंकि अब कोर्स बहुत डिले हो जाएगा, तो अब रफ्तार पकड़नी है धीरे से करके, क्योंकि मार्च में रिजल्ट दस दिन बाद पंद्रह दिन बाद रिजल्ट की उम्मीद है कि हो जाएगा, तो उसकी प्रिपरेशन के लिए हमें जुट जाना है, वरना बहुत दिक्कत होगी। तो अब हम मैनेज करते हैं धीरे धीरे करके हर एक चीज़ों चलते हैं ताकि कर ले जाए और प्रॉब्लम हमको आगे देखने को ना मिले। इसी के लिए फिर मैं आज यहाँ पर आपके लिए संस्कृत लेकर आई हूँ, जो कि संस्कृत में आज मैं आपको एक नया टॉपिक बताऊंगी जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टेट में तो ऑप्शन है, लेकिन सुपर टेट में ऑप्शन नहीं है, इस वजह से आपको ये पढ़ना पड़ेगा, जो कि इम्पॉर्टेंट है। अच्छा है, छोटा सिलेबस भी है और कवर कर लेंगे, बहुत प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन पढ़ना पड़ेगा, थोड़ी बहुत दिक्कतें आएंगी in comparison to other subject, ठीक है। चलिए, आप जुड़े हैं इस वक्त Shalini Classes के साथ, मैं हूँ शालिनी, आपका यहाँ पर स्वागत करती हूँ। हम दो सेमेस्टर्स में साथ जुड़े हुए हैं, हमें एक साल लगभग हो रहा है और काफ़ी कुछ सीख रहे हैं, जान रहे हैं। बहुत लोग को अच्छा भी लगता है, बहुत लोग को नहीं भी अच्छा लगता है। फ्रेंड्स, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप हर चीज़ को आके करो या जैसा जैसा आपको सही लगे। आप बड़े हैं, समझदार हैं, सही निर्णय ले सकते हैं। जो आपको लगे कि आपके लिए प्रॉफिटेबल है, आपको बातें समझ में आ रही हैं, वो आप करिए, ठीक है फ्रेंड्स। बहुत मैं नहीं इसीलिए वक्त लूँगी आपका और नहीं खुद का बहुत वक्त ज़ाया करूँगी। बीस मिनट बहुत होता है। मैं अगर बीस बीस मिनट की दो क्लास ले रही हूँ, that mean चालीस मिनट की आपको दो क्लास में दे रही हूँ, जिसमें आपको एक सब्जेक्ट अलग, that's enough. क्योंकि एक घंटे डेढ़ घंटे क्लासेस के लिए, छोटे से कोर्स के लिए इतनी क्लासेस लेना और इतने टाइम ड्यूरेशन देना, वो दोनों के लिए वेस्ट ऑफ टाइम है। तो मैं लिमिटेड कर करूँगी, क्योंकि आप दो सेमेस्टर में देखे ऑलरेडी एक्सपीरियंस ले चुके हैं एग्जैक्टली what happening, क्या हो रहा है। सो, मैं बहुत सिंपल सिंपल तरीके से जो इम्पोर्टेंट, जो महत्वपूर्ण है, उस पर डिस्कस करके आपको हर एक पॉइंट क्लियर कर दूंगी। आइए फिर शुरुआत करते हैं। आज जो पढ़ने वाले हैं संस्कृत में वो है माहेश्वर सूत्र। देखिए, संस्कृत में और हिंदी ग्रामर में बहुत सारी सिमिलरिटीज़ है, तो उसके लिए बहुत परेशान नहीं होना है। हिंदी ग्रामर पढ़ेंगे तो उससे मिलता जुलता हमको संस्कृत में मिलता है, तो हम कवर करके नंबर गेन कर लेते हैं। आज का जो टॉपिक मैं शुरू कर रही हूँ वो है माहेश्वर सूत्र।
अब इन सूत्रों के बारे में पूरी डिटेल में आपको यहाँ पर फुल डिटेल में डिस्कस करने चल रही है, तो पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा। कोई प्रॉब्लम होती है तो कमेंट बॉक्स में मुझे आप बताइए, आपको सोल्यूशन मिलेगा। और नोट्स के संबंधित जानकारी के लिए राज सर से कांटेक्ट करिए टेलीग्राम पर, तो वो भी आपकी सोल्यूशन दूर कर दी जाएगी। आइए फ्रेंड शुरुआत करते हैं फिर आज की इस क्लास को। लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए देखते हैं क्या है यहाँ पर आज। देखते हैं यहाँ पर है ये महर्षि पाणिनि, इनका नाम है महर्षि पाणिनि, ठीक है। माहेश्वर सूत्र इन्होंने ही दिया है। यहाँ पर है कि पाणिनि जी के चौदह माहेश्वर सूत्र हैं। कितने हैं नंबर से कितने हैं? फोर्टीन है। ये हमें संस्कृत व्याकरण में देखने को मिलेगा। आइए मैं इस पर फुल डिस्कस करती हूँ ताकि आप हर एक बात को बहुत ही क्लियर समझ पाएँ। यहाँ पर है माहेश्वर सूत्र, संस्कृता शिव सूत्राणी या माहेश्वर सूत्राणी कहिए, ठीक है। अभी मैं बताऊंगी कि माहेश्वर क्या है, समझ में आ जाएगा। संस्कृता शिव सूत्राणी या कहिए, या ये उच्चारण कर सकते हैं कि माहेश्वर सूत्राणी, माहेश्वर सूत्राणी को संस्कृत व्याकरण का आधार माना गया है। हम संस्कृत व्याकरण का जो एक पिलर या स्तंभ कह सकते हैं वो माहेश्वर सूत्र होता है। पाणिनि जी ने संस्कृत भाषा के तत्कालीन स्वरूप को परिष्कृत एवं नियमित करने के उद्देश्य से भाषा के विभिन्न अवयवों और घटकों या तथा ध्वनि विभाग, जैसे उसमें आप कह सकते हैं कि संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, पद, आख्यातक चीज़ें, क्रिया, उपसर्ग, अव्यय, वाक्य, लिंग इत्यादि तथा उसके अंत संबंधों का समावेश अष्टाध्यायी में किया गया है। मतलब जो ये माहेश्वर सूत्राणी बनी हुई है, जो पाणिनि जी के द्वारा संस्कृत भाषा में बनाई गई है, इसके अंदर आपको हर एक अवयव से, हर एक घटक की, हर एक ध्वनि विभाग की पूरी संबंधित जानकारी उसमें दी गई है, जिसके बारे में आपको पढ़ना है और हर एक बात क्लियर समझ में आ जाएगी। आइए आगे देखते हैं। यहाँ पर दिया गया है, इन्होंने कहा है कि अष्टाध्यायी में इन्होंने एक, जैसे कहते हैं कि पाणिनि जी ने पूरा ग्रामर, संस्कृत भाषा का जो ग्रामर है, वर्णमाला से संबंधित बातें और काफ़ी कुछ इन्होंने लिखा है। तो इन्होंने अष्टाध्यायी में बत्तीस पाद हैं जो आठ अध्यायों में समान रूप से विभक्त किए गए, बांटे गए हैं। उनमें हर एक बात का बहुत ही क्लियर तरीके से विवरण किया गया है। देखो फ्रेंड्स, अभी आप इसे पढ़ रहे हैं तो आप सोच रहे होंगे इसमें से हमारे लिखने को क्या आएगा, कुछ नहीं आएगा, ठीक है। ये एक भी सिंगल बात नहीं पूछेगा, कुछ भी नहीं पूछने वाला है। आपको बस इसमें जो चीज़ें दी गई हैं वो जानना है, क्योंकि बीच बीच के मुद्दे इसमें से आपसे पूछे जाते हैं, बाकी इसमें अदर चीज़ें नहीं पूछी जाती हैं, वो मैं आपको बताऊंगी। लेकिन आपकी इसकी जो भूमिका है वो तो मुझे बताएं दीजिए, ताकि आपको समझ में तो आए कि है क्या एक्चुअल में। देखिए यहाँ पर कहते हैं कि व्याकरण के इस महान्यायी ग्रंथ में, एकदम कह सकते हैं कि काफ़ी बड़ा अच्छा संस्कृत का एक ग्रंथ कहा गया अष्टाध्यायी, जिसमें पाणिनि जी ने विभक्ति प्रधान संस्कृति भाषा के विशाल कलेवर का एक समग्र और संपूर्ण विवेचन लगभग चार हज़ार सूत्रों में किया ना सूत्र बनाए हैं। और उसी सूत्र में जैसे आप ये का खा गा घा पूरा पढ़ोगे आप ना, तो हिंदी में जब आपने पढ़ा तो क ख गा घा का वर्ग चावर टावर ऐसा पढ़ा, लेकिन इन्होंने इसी के संस्कृत व्याकरण में जब वर्णमाला को बनाया तो वो सूत्र में दिया। समझ पा रहे हैं? अभी मैं सूत्र दिखाऊंगी तो आप देखेंगे जो आठ अध्याय की संख्या के दृष्टि के समान असमान रूप में डिवाइड हो गया और तत्कालीन समाज में लेखन सामग्री की दुष्प्रयता को ध्यान में रखते हुए पाणिनि ने व्याकरण में स्मृति स्मृति ग्रंथ बनाने के लिए उसको सूत्र की सहेली की सहायता इन्होंने ये ऐसा इसलिए बनाया कि ताकि वो याद करने में, सूत्र का मतलब कैसा सूत्र है, जैसे मंत्र टाइप का नहीं होता है, याद करने में आसानी होती है, तो कुछ इस तरीके से इन्होंने बनाया ताकि याद करने में आसानी हो, इसीलिए इनके इस पूरे व्याख्या को ना सूत्र का नाम दे दिया गया, बाकी कुछ है नहीं। आगे देखते हैं यहाँ पर क्या है। पुनः विवेचन को अतिशय संक्षिप्त हेतु पाणिनि जी ने पूर्ववर्ती व्याकरणों से प्राप्त उपकरणों के साथ साथ स्वयं भी अनेक उपकरणों का प्रयोग किया, जिसमें शिव सूत्र, ये जो माहेश्वर नाम है ना, ये शिव भगवान जो है, भोले शंकर भगवान जो है, उनके ऊपर ये सारा चीज़ बना हुआ है, उन्हीं का नाम लेकर ये सारी चीज़ें बनाई गई हैं। ठीक है, आगे बढ़ते समझ में आएगा। माहेश्वर सूत्र की उत्पत्ति भगवान नटराज शिव के द्वारा किए गए तांडव नृत्य से मानी जाती है। आप जानते हैं कि हमारे भोलेनाथ शंकर भगवान जो हैं, ठीक है, हमारे जो देव हैं, ये इनका आप जानते हैं कि ये डांस नृत्य करते हैं, बहुत विकराल रूप में ये नृत्य करते हुए हमेशा देखे गए हैं, जिसकी वजह से काफ़ी प्रचलित भी है। प्रचलित क्या कहेंगे, भगवान है, हमारे देव हैं ये। तो यहाँ पर है कि माहेश्वर सूत्र की उत्पत्ति भगवान नटराज शिव के द्वारा जो तांडव नृत्य किया जा रहा है वहाँ से मानी गई है। अब यहाँ पर ये इनका एक सूत्र है, आप देख सकते हैं वो जो दो लाइन का सूत्र है वो ये है। तो सूत्र शायद लिखने को आ जाए तो इस सूत्र की प्रैक्टिस करनी होगी तभी आप लिख पाएँ, क्योंकि माहेश्वर सूत्र क्या है, एक प्रश्न सिंपल सा बनता है कि माहेश्वर सूत्र क्या है, तब आपको ये बात बतानी होगी कि ये माहेश्वर सूत्र की उत्पत्ति भगवान नटराज शिव के द्वारा किए गए तांडव नृत्य से मानी जाती है, जिसको महर्षि पाणिनि जी ने बनाया था। चौदह माहेश्वर सूत्र होते हैं और उसके बाद अष्टाध्यायी में इसका उल्लेख किया गया। अष्टाध्यायी में आठ पाद होते हैं। ऐसी बातें आपको याद करनी होंगी जब एक नंबर का प्रश्न बनेगा। अब ये सूत्र भी आपको उदाहरण के स्वरूप में याद करना होगा, तभी आपको पूरा नंबर अच्छे से मिल जाएगा। आइए जरा उच्चारण करिए, आप लोग पढ़िए, मज़ा आएगा। संस्कृत पढ़ने में मज़ा आता है, ऐसा नहीं है, ठीक है, क्योंकि बोलते नहीं बनता है ना, आया पूरा नहीं है तो वही देखिए पंडित पुरोहित लोग क्या बढ़िया संस्कृत बोलते हैं, सुनने में बहुत अच्छा लगता है। चलिए पढ़िए, स्क्रीन पर दिख रहा है, उच्चारण करिए, तोड़ तोड़ के करिएगा, एक बार में नहीं आएगा कोई बात नहीं, तोड़ तोड़ देखिए। हमें भी पूरा क्लियर नहीं रहता क्योंकि हम भी जब आपको पढ़ाना रहता है तभी पढ़ते नहीं, संस्कृत कहाँ कहाँ पढ़ता है, लेकिन ठीक है। चलिए देखिए, निनत्ता नी, क्योंकि ना के नीचे हलंत वो उड़ंकुरा लगा हुआ नीचे वाला ना, तो नी नित्या वासने नटराज राजो ननाद ढक्कनम। फिर से पढ़िएगा, मैं बार बार बोल रही धीरे धीरे एक एक को तोड़ तोड़ के पढ़िए, पढ़ लेंगे। नृत्यावासने नटराज राजो ननाद ढक्कनम नव पंचवारम उत्धुत कामो उत उद कामो सनकादि सिद्ध धाने तद विमर्शे शिव सूत्र जालम। फिर से मैं उच्चारण कर रही हूँ, आप मेरे साथ फिर से करिए, सीख जाएंगे, तोड़ तोड़ के करिएगा, क्योंकि इसकी हलंत, इसकी मात्रा आपको पूरी लिख लिख के प्रैक्टिस करनी होगी, क्योंकि आपके पेपर में आएगा। तो यहाँ पे है नित्यावासने नटराज राजो ननाद ढक्कनम नव पंचवारम ऊर्ध्वत कामो सनकादि सिद्ध धा सिद्ध धानेत विमर्शे शिवसूत्र जालम। ठीक है, तो यही है पूरा माहेश्वर सूत्र। अब इसको इन्होंने पूरा एक एक खंडित करते हुए हर एक चीज़ को क्लियर कर दिया, जिसका मैं अब आपको इसका अर्थात जो व्याख्या है वो समझा देती हूँ, तो आप संस्कृत रूप भी जान जाएंगे और हिंदी का रूप भी समझ जाएंगे। यहाँ तक क्लियर हुआ कि नहीं? कुछ समझ में आया? एक दो तीन चार लाइन माहेश्वर सूत्र क्या है समझ में? ये भगवान शिव के ऊपर बनाया गया है, उनके वो जो नृत्य हैं उसी के ऊपर है। अब मैंने सूत्र भी दिखाया, सूत्र के बारे में एक दो नंबर का लिखने को भी बताया। क्लास समझ में आ रही, संस्कृत है, पढ़िए, हर एक चीज़ करवाऊंगी, ठीक है। चलो अब इसका मैं आपको सूत्र का जो अर्थात है, शब्द है, वो बताती हूँ। नृत्य आप जानते हैं तांडव के अवसान समाप्ति पर नटराज शिव ने सनकादि ऋषियों की सिद्धि और कामना का उद्धार पूर्ति के लिए नवपंच, ठीक है, चौदह बार डमरू बजाया। क्या किया? चौदह बार डमरू बजाया। डमरू लिए हैं भोलेनाथ, जानते ही हैं, उनके एक हाथ में डमरू है, तो उन्होंने चौदह बार डमरू बजाए। इस प्रकार चौदह शिव सूत्रों के ये वर्णमाला प्रकट हुई। जब उन्होंने अपने हाथ में डमरू को चौदह बार लेके बजाया, तब उनके उस सूत्रों में चौदह बार में वर्णमाला प्रकट हुई। ध्यान से सुनना, जब भोले शंकर ना अपना तांडव नृत्य कर रहे थे, तब उन्होंने अपने डमरू को चौदह बार बजाया था और उससे जाकर जो ही संस्कृत वर्णमाला बनी हुई है पूरी, वो उसके उन सूत्रों के ध्वनि के टंकार से उत्पन्न हुई थी, प्रकट हुई थी। ये ऋषियों की सिद्धि और उनके कामना, उनके उद्धार के लिए ये भोले शंकर ने किया था। भोले शंकर बहुत दयालु हैं, इसीलिए शंकर जी की उपासना ज़्यादा की जाती है, क्योंकि शंकर भगवान को खुश करना, प्रसन्न करना बहुत ज़्यादा मतलब आसान होता है, वो बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। रावण को उन्होंने तो पूरा आशीर्वाद दिया था, तो वही चीज़ें यहाँ पर है कि चौदह बार इन्होंने अपना नृत्य करते हुए डमरू बजाया था, जो उससे फिर जो ध्वनि के टंकार उत्पन्न हो रही थी उससे वर्णमाला प्रकट हुई थी। डमरू के चौदह बार बजाने से चौदह सूत्रों के रूप में ध्वनियाँ निकली, ध्वनि निकली, ध्वनि, और इन्हीं ध्वनियों से व्याकरण का प्रकाट्य हुआ। इसलिए व्याकरण सूत्रों के आदि प्रवर्तक भगवान नटराज को माना जाता है। इसीलिए संस्कृत भाषा में जो व्याकरण के सूत्र हैं उनको भगवान नटराज का माना जाता है, क्योंकि उनके द्वारा उनके डमरू से जो ध्वनि निकल रही थी उससे ये सारी चीज़ें निर्मित हुई हैं। तो समझ पा रहे हैं आप, सोच लीजिए।
एक विषय है ये। अगर आप एक विद्या के रूप में, क्योंकि हमारा जो, जो ग्रंथ है, हमारी जो चीज़ें वो संस्कृत में है, हमारे मंत्र वो संस्कृत संस्कृत में, अब वो उसका उच्चारण मिलता है वो अलग बात है, लेकिन आप खुद सोच सकते हैं ये एक विषय कहा गया, लेकिन ये शिव जी के डमरू से हुआ, तो कोई ताल ताल में दे सोच सकते हैं कि क्या है ये संस्कृत तो सभी धर्म के लोग पढ़ रहे हैं, सभी चीज़ें क्लियर, लेकिन ये भगवान शिव शंकर के नृत्य से जो धनु डमरू से जो आवाज़ निकल रही है वहाँ से उत्पन्न सारी चीज़ें हुई हैं। तो कितना मतलब एक शक्ति का आप रूप सोचो कि वहाँ से कैसे कैसे चीज़ें जो है ये किताबों के द्वारा की जा रही हैं, ठीक है, अच्छी चीज़ें हैं, ठीक है। प्रसिद्धि ये है कि महर्षि पाणिनि ने इन सूत्रों को देवाधि शिव शिव के आशीर्वाद से प्राप्त किए, जो पाणिनि संस्कृति व्याकरण का आधार बना और ये काफ़ी विख्यात हुआ। तो क्या आप यहाँ तक एकदम साधारण बातों को समझ पाए? अगर क्लास अच्छी लग रही तो लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। मैं सिंपल और साधारण बात आपको बता रही हूँ, जो मेन मुद्दे पे चोट करती हूँ, जहाँ पर आपको प्रश्न बनेगा ढेर सारे, ठीक है, क्योंकि दो महीने आपके बीत चुके हैं एग्जाम को दिए हुए, तो आप अपनी पढ़ाई की रफ्तार को बढ़ाइए फ्रेंड्स, ठीक है, पंचुअलिटी बनाइए, आगे बढ़िए। इसी के साथ अब वो जो सूत्र हैं वो भी मैं आपको बताना चाहती हूँ आज की इस क्लास में, क्योंकि वो हैं क्या। तो कुल संख्या कितनी है? चौदह। ये आपको बहुविकल्पी प्रश्न में बनेगा कि माहेश्वर सूत्रों की संख्या कुल कितनी है, चौदह, पंद्रह, सोलह, अठारह। तब आपको ये टिक करना होगा कि टोटल उनकी जो संख्या है वो चौदह है। माहेश्वर सूत्रों की कुल संख्या कितनी है तो चौदह आप कहेंगे। अब वो क्या क्या है वो आपको बताती हूँ। जैसे आप पढ़ते हो, आपने जो पूरा पूरा पढ़ा है वर्णमाला हिंदी का, तो उसमें आपने का वर्ग के अंदर पांच वर्ग वर्ण आ रहा है, चा के अंदर आ रहा है, तो वो एक अरेंजमेंट में है, जिससे हमको हिंदी व्याकरण के वर्णमाला को याद करने में बहुत आसानी होती है। लेकिन संस्कृत वर्णमाला में जो ये वर्णों का पूरा वर्णजाल बनाया गया ये बड़ा कठिन है, क्योंकि ये याद करना आसान नहीं है, जल्दी ये याद नहीं होता है। अब ये कैसे है देखिए, यहाँ पर पहला है छोटा आ, एक स्वर है, छोटी ई, छोटा उ और ड़ा। आप देख सकते हैं कि इसमें चार चार एक साथ है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये कितना हुआ, ये चार हो गया, आ ई ऊड़ा, ऐसे याद करते हैं बहुत गाना धुन में बोल के, आ ई ऊड़ा। फिर देखिए यहाँ पर क्या है, री ली का, देख रहे हैं आधा का है, ए ओ ओ अंगा, ए औ चा, हा या व र ट, ऐसे करके याद करते हैं, ठीक है। मैंने इसको पढ़ा था थोड़ा सा तो देखा था, सर लोग ऐसे ही बताते हैं। ल ड़ अंग ईया म अंगा अड़ा अंगा ना मा झ भ ई या, ऐसे करके बहुत धुन में बोलते हैं। घ घ ढ ध श, ज ब ग ध ध श, ख फ छ ठ त च ट त व क प य, फिर श श श र, ऐसे करके बोलते हैं, काफ़ी बढ़िया बोलते हैं जब सर लोग उच्चारण करते हैं ह और ला। तो ये टोटल जो है चौदह हैं, आप देख लीजिए यहाँ पर।
आइए मेरे साथ एक बार फिर देखिए तो समझ में आ गया। इनको याद करना फ्रेंड्स ऐसे ही, यही इनका क्रम ही है। आप सोचिए आपको जैसे हिंदी वर्णमाला में स्वर पूरे हैं, ग्यारह स्वर हैं, फिर आपके पूरे व्यंजन दिए गए हैं, उस क्रम में आप हर एक वर्ग के अंदर पाँच पाँच को याद करें तो फ्रेंड्स ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको ऐसे नहीं, आपको ऐसे ही याद करना पड़ेगा और कोई नियम नहीं है। लिखने को आता है तो ध्यान रखिएगा। मैं फिर एक बार बोल रही हूँ, आप भी मेरे साथ उच्चारण करिए। चलिए उच्चारण करके आप लोग भी देखिए, समझ जाएंगे, आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, घबराने की कोई बात नहीं, डर के आगे जीत है, हम लोग कर लेंगे। क्या है पहले में आ ई ऊड़ा, ऐसे बोलिए आप लोग मेरे साथ तो बोलते बोलते आ जाएगा। आ ई ऊड़ा, आ ई ऊड़ा, ऐसे मैंने भी याद किया है। याद की, याद करते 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 याद हो जाता है। लिखते रहते थे, याद करके जब भी बैठे रहते थे, जहाँ रफ कॉपी पेन मिला वहीं भूलते बहुत थे, लेकिन हम भी लिख लिख के याद किए थे। अभी फिलहाल भूल गए हैं, लेकिन फिर याद हो जाएगा आप लोग के साथ। आ ई ऊड़ा ऐसे याद करिए, कोई और चारा नहीं है आपके पास, ठीक है। आ ई ऊड़ा री ली का, आ, आ ई ऊड़ा री ली का, ए ओ अंगा ए ओ चा, हा या व र ट, हा वा या। हम वैसे याद किए थे, एक में ये, दो में ये, तीन में ये, चार में ये, तब याद हो गया था। फिर से बोलिए, आ ई उ, आई ऊड़ा, री ल क, ए ओ अंगा, ए औ चा, हा या व र ट ल ड़, इया मा अंगा, ड़ा ना मा, ज भ इया घ ढ ध श, ज ब ग ड द श, ख फ छ ठ त च ट प ट, ठीक है, क प या श श श र या और ला, ऐसे करके ये चौदह टोटल है। ठीक है फ्रेंड्स, तो याद हो जाएगा आप लोग को भी एक दो बार तीन बार आप इसे याद करिए। मैं इसको दे दूंगी टेलीग्राम पर, आपको पीडीएफ मिल जाएगा, तो आप वहाँ से देखिए और इसको ज़रूर से ज़रूर याद करिए, ये आपको ज़रूर से ज़रूर आएगा। आगे बढ़ते हैं इसी के साथ, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। अब इनके सूत्रों की व्याख्या में कुछ बातें जो बता देते हैं। उपयुक्त चौदह सूत्रों में संस्कृत भाषा के वर्ण को एक विशेष प्रकार से संयोजित किया गया। ये भी अरेंजमेंट, ये मत सोचिए कि इसको ऐसे ही दे दिया, उसमें इनका एक अलग रूल है, ठीक है, जिनको एक विशेष प्रकार से संयोजित किया गया है। फलतः पाणिनि जी के शब्दों में निर्वचन या नियमों में जब किन्हीं विशेष वर्ग समूहों में एक से अधिक प्रयोग की आवश्यकता होती है, तब उन वर्णों को माहेश्वर सूत्र से प्रत्याहार बनाकर संक्षेपण में ग्रहण करते हैं। अभी एक नया शब्द आपको यहाँ पर मिला, वो क्या, प्रत्याहार। ये देखिए, माहेश्वर सूत्र को इसी कारण से प्रत्याहार विधेयक सूत्र भी कहते हैं। ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा। वे वर्णों को, वे अक्षरों को माहेश्वर सूत्र से प्रत्याहार बनाते हैं, यानी कि अभी तो हम माहेश्वर सूत्र कितने हैं, चौदह, लेकिन इन्हीं माहेश्वर सूत्र से लिखा है, देखो, इन वर्णों को माहेश्वर सूत्रों से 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 प्रत्याहार बनाकर संक्षेप में यानी कि छोटे से रूप में ग्रहण करते हैं और माहेश्वर सूत्र को इसी कारण से प्रत्याहार विधेयक सूत्र भी कहते हैं। तो दोनों एक ही नाम है, तो कहीं गलती आपसे ना हो तो हम बता दे रहे हैं आपको। और कलर भी इसीलिए चेंज किए हुए। प्रत्याहार बनाने की विधि तथा संस्कृत व्याकरण में उनके बहुविधि प्रयोगों को आगे भी दर्शाया गया, जो कि मैं आपको दिखाऊंगी।
इन प्रत्याहार, इन चौदह सूत्रों में संस्कृत भाषा के समस्त वर्णों का समावेश किया गया। संस्कृत भाषा में जितने भी वर्ण प्रयुक्त किए जा रहे हैं, चाहे वो दोहा में, कब किसी भी चीज़ में, कोई भी गद्य है, पद्य रचना है, कैसी भी कृतियाँ हैं, अगर संस्कृत वर्णमाला का प्रयोग करके किया जा रहा है तो इन सूत्रों का उसमें निरूपित करके वर्णन ज़रूर से ज़रूर किया जाता है। चार, प्रथम चार सूत्र में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ए और औच, वो जो आपको प्रथम चार सूत्र मतलब एक सूत्र, दो सूत्र, तीन सूत्र नंबरिंग जो हुई वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और शेष दस सूत्र जो है वह व्यंजन वर्णों की संज्ञा की गई है। यहाँ पर देखिएगा एक बात लिखी गई है कि चार सूत्र में ऊपर की जो चार लाइन एक दो तीन है उसमें स्वर की बात की गई है, ठीक है। और बाकी जो है दस, दस के मतलब उसके बाद की शेष जितनी है वो व्यंजन की की गई है। तो जो स्वर वर्ण है, जो चार स्वर वर्णों की लाइन है वो अच कहलाते हैं। संस्कृत में स्वर को अच कहते हैं। मेरी बात ध्यान से सुन लीजिएगा, ये आपको पहचानने के लिए बहुविकल्पी में प्रश्न मिलेगा और लिखने के लिए भी आएगा। ये, यहाँ तक क्लियर है। और जो व्यंजन है चार के बाद जो पाँच छः सात आठ नौ दस करके पूरे नीचे उसके शेष बचे हुए हैं उन व्यंजनों को हल कहा जाता है। तो ध्यान रखिएगा कि संस्कृत और हिंदी व्याकरण में थोड़ा सा फर्क है कि जो स्वर हैं उनको अच कहा जाता है, जो व्यंजन है उनको हल कहा जाता है। मैं एक बार फिर दिखाती हूँ तो आपको कंफर्म हो जाएगा। देखो आप पहली लाइन में देखो कुछ है तो सब स्वर है, ठीक है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम लग रही नहीं। उसके बाद आप यहाँ पर देखो ये आधा का है, पूरा नहीं है, ध्यान रखना। तो चार लाइन तक आप देखिए तो ये स्वर है, बाकी शेष आप देखेंगे तो सब आपको क्या मिल रहा है, आपको व्यंजन व्यंजन ही मिल रहा है, ठीक है। देख लो आप, देखो मैं आपको दिखा देती हूँ। देखो इसमें व्यंजन, ये भी व्यंजन, ये भी व्यंजन, ये भी व्यंजन, ये भी व्यंजन, ठीक है, देख लो। फिर ये भी व्यंजन, ये भी व्यंजन, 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 सब पूरा व्यंजन है। चार के बाद शेष जितना भी है व्यंजन, यानी कि ये एक से लेके चार तक की जो गिनतियाँ हैं ये अच कहलाती हैं। यहाँ तक इतना ये संस्कृत में स्वर को हम अच कहते हैं, आधा चा है, ध्यान रखना, ये अच पढ़ा जाता है संस्कृत में। चूज़ करने को आपको बहुविकल्पी में आएगा, लिखने को भी आएगा, गलती मत करिएगा, मैं ध्यान से बता रही हूँ आपको। शेष उसके बाद जो व्यंजन है ये जितना पूरा पार्ट होता है इसको हल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हल कहा जाता है। तो दो एक नई बातें आपको आज की क्लास बहुत इंटरेस्टिंग रही होगी, सिंपल तरीके से मैंने आपको बताया है। और वही उतना बताऊँगी जो पेपर में आएगा, बाकी है तो उसमें बहुत सारी खिचड़ी। अगर मैं इसको एक्सप्लेन करूँ आपको ना तो तीन चार बार सुपर टेट की कॉपी से मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी आपको, तो आप परेशान हो जाओगे, आपको कुछ आएगा नहीं, क्योंकि वो सुपर टेट के लेवल का है, वो अभी नहीं आएगा। इसमें थोड़ा सा ही आएगा तो थोड़ी बात ही बताएंगे, नहीं तो अपन टेट की नोट से अगर हम पढ़ाएंगे फ्रेंड्स तो बहुत लंबा है, तब उसमें काम नहीं, भूल जाओगे आप, ठीक है। तो यहाँ पर देखो अच और हल भी क्या है, प्रत्याहार है। जैसे प्रश्न बनता है कई सारा कि ये क्या है, तब आपको एक विकल्प में टिक करना होगा कि ये प्रत्याहार कहलाता है। आगे बढ़ रहे हैं। अच्छा, मैंने आज इतना ही लिया है, तो फ्रेंड्स ये मैंने आज यहाँ तक ही लिया है, जो कि बीस मिनट की क्लास आपकी हो गई मेरे कहने के अकॉर्डिंग। मैं इसी तरीके से आपको इसके ये आपका चैप्टर तो स्टार्ट किया ही हुआ है, पढ़ा रहे हैं आपको, ये संस्कृत की दूसरी क्लास है। तो मैं संस्कृत में आपको मेन मेन पॉइंट जितने भी टॉपिक है उन्हीं से अवगत कराऊंगी। और जो टफ सेक्शन है जैसे कि ये है मैथ, आपकी बार ईजी है, मैथ हम अभी नहीं करा रहे हैं क्योंकि उसको हमको सॉल्व करना पड़ता है ना, हम लिखते हैं ये सारी चीज़ें हमारी नोट्स ऑनलाइन बनती है तो वो हमें बनाने में आसानी होती है। तो हम मैथ आपकी कराएंगे लेकिन फ्रेंड्स मार्च से, ठीक है। अभी तीन चार पाँच दिन और रुकते हैं, मार्च से आपकी मैथ हम पकड़ेंगे, तभी मैथ प्रॉपर तरीके से पकड़ के लिए। और मैथ बहुत आसान है इस बार की, मैथ बहुत ईजी है, सूत्र पर आधारित है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। संस्कृत और जो कंप्यूटर आप लोग की दिक्कत है, तो कंप्यूटर तो मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है ही है, तो मैं वो और ये आपको लेके आराम से सारे सब्जेक्ट करूँगी हर एक को। लेकिन आपको मेरे साथ प्रॉमिस करना है कि अब आपको टाइम पर आना है। जितने भी गर्ल्स आ रही थी, जितने भी बॉयज़ आ रहे थे, जो भी हैं आप आएंगे तो मैं भी लाइव आऊँगी, डाउट क्लास क्लियर करूँगी, तो आपकी चीज़ें मैं क्लियर कर दूँगी। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए फिर आज की क्लास करते हैं हम ओवर। आपको टेन टाइम पर सात बजे आठ बजे आना, आपकी हर एक चीज़ बेस्ट से बेस्ट हो जाएगी, कोई दिक्कत आपको होने नहीं दूंगी मैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट में नई बातों के साथ, नई चीज़ चर्चा करेंगे, देखेंगे कैसी रही क्लास ज़रूर बताइएगा। लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। टेलीग्राम पर जो बोल क्वेश्चन होते हैं उसको भी इंजॉय किया करिए। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।